तो फ्रेंड्स एक बार फिर से स्वागत है आपका Genius Shiksha यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स आज के इस क्लास में जो है हम बड़ी ऊ की मात्रा से बने शब्द और वाक्य को जो है ना english में पढ़ना और लिखना सिखाएंगे, ताकि आपको जो है ना व्हाट्सएप पे मैसेज पढ़ना और लिखना आ जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स बिना देरी किए हुए आज के इस क्लास को हम शुरू करते हैं। क्लास को शुरू करने से पहले आज के इस क्लास को कर दीजिए लाइक, क्योंकि आप जो है ना बाद में भूल जाते हैं, और आप आज के इस क्लास को last तक जरूर देखिएगा, ताकि आपको जो है ना बड़ी ऊ की मात्रा से बने शब्द को जो है ना english में पढ़ना लिखना सीख जाएंगे। तो आइए फ्रेंड्स क्लास को हम शुरू करते हैं। तो चलिए, तो यहाँ पे देखिए, तो बड़ी ऊ की जो मात्रा होता है ना इस तरह का होता है, ठीक है। इसका जो english होता है वो होता है डबल ओ होता है, और कहीं कहीं पे जो है ना यू का भी प्रयोग किया जाता है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम बड़ी ऊ की मात्रा से बने शब्द और नाम को जो है ना english में लिखना आपको सिखाते हैं। देखिए यहाँ पे तूफान, तूफान, तो टी से ता, और बड़ी ऊ की मात्रा के लिए क्या लगेगा यहाँ पे डबल ओ, फा, एफ ए से फा, और नौ के लिए एन, क्या हो गया तूफान। कपूर, देखिए यहाँ पे क के लिए के ए से क, पू, प में बड़ी उ की मात्रा है तो डबल ओ लगेगा, पी डबल ओ, और यहाँ पे र है तो र के लिए आर लगेगा, क्या हो गया कपूर, ठीक। यहाँ पे देखिए थुकना, टी एच डबल ओ कना, थुकना, यानी लास्ट में आ की मात्रा है तो इससे पहले वाले अक्षर में ए नहीं लगेगा, ठीक है। थुकना, टी एच डबल ओ से थू, के से क, एन ए से ना, थुकना। तराजू, देखिए यहाँ पे टी ए से त, रा, आर ए से रा, जू, जे यू, ठीक, या यहाँ पे जे डबल ओ लगाइएगा, ठीक है, या आप इस तरह से भी लिख दीजिएगा तो ये भी सही होगा, ठीक है, तराजू, ठीक। चलिए यहां पे देखिए राजपूत, तो रा के लिए क्या होगा, आर ए से रा, जे से ज, राजपूत, पी डबल ओ से बड़ी उ की मात्रा होगा, टी से त, ये हो गया राजपूत, ठीक। यहां पे देखिए नूतन, तो N U T A N, नूतन, या N double O T A N, नूतन, ठीक। बनफुल, तो बी ए एन से बन, फुल, P H double O L, बनफुल। भूमिका, बी एच डबल ओ से भू, मी, एम आई से मी, का, के ए से का, तो क्या हो गया? भूमिका। भूतल, बी एच डबल ओ से भूतल, टी ए एल भूतल। भूचाल, बी एच डबल ओ से भू चा, सी एच ए एल से चाल, भूचाल। भालू, बी एच ए से भालू, एल यू से लू, यहाँ पे यू लगेगा, डबल ओ नहीं लगेगा, ठीक है, भालू। आइए यहाँ पे और भी देखते हैं। मूसलाधार, एम डबल ओ से मुँह, स्ला, मुसला, मुसला नहीं होगा, मुसला, यानी स पे जल्दी उच्चारण हो रहा है तो ये नहीं लगेगा, मुसला धार, ठीक है। लूटपाट, एल डबल ओ से लू, टी से ट, लूट पाट, क्या हो गया? लूट पाट। अब देखिए यहाँ पे सूरत, एस डबल ओ से सु, रत, आर ए टी से रत, सूरत। सूरज, S U R A J से होता है सूरज। यहाँ पे बड़ी ऊ की मात्रा है, फिर भी यहाँ पे यू लगा है, ठीक है, क्योंकि बड़ी ऊ की मात्रा के लिए जो है ना कहीं कहीं पे यू का भी प्रयोग होता है। शहतूत, एस एच ए से स, ह, एच से ह, सहतूत, टी डबल ओ टी, सहतूत। Puja, P double O J A, Puja, या इस तरह से भी पूजा लिखा जाता है, पूजा। बबूल, बी ए से ब, बू, बी डबल ओ एल से बुल, यानी बबूल। चूरण, सी एच डबल ओ से चूरन, आर ए एन, चूरन। पतलून, पी ए टी से पतलून, एल डबल ओ एन, पतलून। झूला, जे एच से झ, डबल ओ से झूला, एल ए, झूला। लालू, एल ए से ला, एल यू से लू, लालू। आलू, डबल ए से आ, एल यू से लू, आलू। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप बड़ी ऊ की मात्रा से बने शब्द और नाम को जो है ना आप english में इस तरह से लिखिएगा। तो चलिए अब हम english में जो लिखा है ना उसको हम पढ़ना आपको सिखाते हैं। देखिए यहाँ पे टी डबल ओ अगर रहेगा तो क्या पढ़िएगा, तू। एफ ए एन से फान, तूफान, इसको तूफान नहीं पढ़ेंगे। ऐसा आपको उच्चारण करना है जिससे कोई अर्थ निकले, बिना अर्थ वाला उच्चारण नहीं करना आपको। इसे तूफान, तूफान नहीं ना होता है, तूफान होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए के ए सी का, पी डबल ओ आर से पूर, यानी कपूर, ठीक है, कापूर नहीं होता है, कपूर होता है, ठीक है। T H double O K N A यानी थूकना, ठीक। तराजू, या इस तरह से तराजू आप लिखिएगा। राजपूत, नूतन, या इस तरह से नूतन लिखना आप। बनफुल, भूमिका, भूतल, भूचाल, भालू, मूसलाधार, लूटपाट, सूरत, सूरज, शहतूत, पूजा, या पूजा इस तरह से रहेगा। बबूल, चूरण, पतलून, झूला, लालू, आलू। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप बड़ी ऊ की मात्रा से बने शब्द और नाम को जो है ना आप english में पढ़ना और लिखना सीखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज के इस क्लास में बस इतना ही। आप जो है ना आज की इस क्लास को एक बार और रिपीट कर लीजिए शुरू से लेकर last तक, ताकि आपको जो है ना बड़ी ऊ की मात्रा से बने शब्द और वाक्य जो है ना पढ़ना लिखना आ जाए। तो आइए फ्रेंड्स, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तो आज के इस क्लास को जो है ना आप अपने सभी friends को शेयर कर दीजिए ताकि वे भी घर बैठे आसानी से इस क्लास के माध्यम से english padhna likhna सीखते रहे। जय हिंद फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट english के क्लास में, जिसमें आपको हम सिखाएंगे ए की मात्रा से बने शब्द और वाक्य, ठीक है। इस तरह से होगा, जो इसका english जो होता है ना ई होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास का वेट कीजिए, बहुत जल्द आपको हम क्लास नेक्स्ट लेकर आएंगे, ठीक है।